जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम inayat malik है। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल technical request में। दोस्तों, अगर आपके पास मेंथा ऑयल रखा है तो आप अपना दिल छोटा मत कीजिए, क्योंकि मेंथा ऑयल का प्राइस जो है फिर से बैक आ चुके हैं। आज अगर MCX प्राइस आप देखेंगे दिन भर का तो सबसे हाई इसका ग्यारह सौ अट्ठाईस रुपये का रहा है, जबकि शाम के टाइम MCX प्राइस ग्यारह सौ छब्बीस रुपये के मेंथा ऑयल के बंद हुए हैं। संभल की जो हमारी खरीद है ग्यारह सौ बीस से लगा के ग्यारह सौ चालीस रुपये की पहुंच गई है, और जबकि रामपुर की आप खरीद देखेंगे तो एक हज़ार नब्बे से लगा के ग्यारह सौ दस रुपये के आसपास रही है। मुरादाबाद की अगर आप खरीद देखेंगे तो एक हज़ार पंचानबे से लेके ग्यारह सौ पाँच, ग्यारह सौ दस रुपये तक आज देखने को मिला है। चंदौसी की अगर खरीद देखेंगे तो एक हज़ार नब्बे रही है, एक हज़ार अस्सी और एक हज़ार पंचानबे रुपये तक देखने को मिली है। बदायूं की खरीद एक हज़ार अस्सी, एक हज़ार पचहत्तर और एक हज़ार नब्बे तक रही है। सीतापुर की अगर खरीद आप जानना चाहते हैं तो एक हज़ार अस्सी, एक हज़ार पचासी रुपये की रही है, जबकि लखनऊ में मेंथा ऑयल एक हज़ार साठ, एक हज़ार सत्तर रुपये का खरीदा गया है। बाराबंकी की बात कर ले तो एक हज़ार अस्सी से लगा के एक हज़ार नब्बे रुपये तक आज खरीदारी की गई है। तो दोस्तों इसी तरह से आज मंडियों में खरीद की गई है। लमसम जो किसान से आज छोटे स्तर पर खरीदारी की गई है तो एक हज़ार साठ, एक हज़ार सत्तर और एक हज़ार अस्सी रुपये के आसपास में खरीदारी की गई है। तो आज नौ मई को ये वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ, MCX प्राइस आपको बता रहा हूँ। हो सकता है अगर आप दस मई को ये देख रहे हैं तो मेंथा ऑयल के MCX प्राइस ग्यारह सौ बावन रुपये तक आपको MCX के देखने को मिल सकते हैं। और दोस्तों दो हज़ार बाईस में मेंथा ऑयल वैसे भी बहुत आगे जाने वाला है, इसका प्राइस जो है वहाँ तक जाने वाला है जहाँ तक आपने और हमने कल्पना भी नहीं की और सोचा भी नहीं है। क्योंकि दोस्तों कई वीडियो में आप सबको बता चुका हूँ कि मेंथा ऑयल का उत्पादन जो है दो हज़ार बाईस में बहुत ज़्यादा कम है, और इतना कम है कि अभी मैं कुछ दिन पहले पीलीभीत से लखनऊ होते हुए मुझे इलाहाबाद जाना था, तो मैं अपनी गाड़ी से था और पीलीभीत से जब निकलता हूँ तो लखनऊ तक मुझे जाना था। तो रास्ते में इससे पहले मैं कई दफ़े जा चुका हूँ, दो हज़ार इक्कीस में भी गया हूँ, बीस में भी गया हूँ। तो दोस्तों दोनों तरफ जो मैं रोड पे कार से चलता था तो मुझे इतने मेंथा ऑयल के खेत मिलते थे सीजन में। लेकिन इस बार हुआ क्या, जब भी मैं लखीमपुर आया और लखीमपुर से लखनऊ की तरफ जब मैं निकला हूँ तो मुश्किल से मुझे लखीमपुर से लखनऊ एक सौ तीस, एक सौ बीस किलोमीटर के आसपास है, मुश्किल से मुझे पाँच खेत मिले, पाँच से दस खेत होंगे। अगर आप में से कोई भी लखनऊ से लखीमपुर जा रहा है तो आप निगाह दौड़ाइएगा रोड की दोनों तरफ, तो मुश्किल से आपको पाँच या दस खेत एक सौ तीस किलोमीटर की रेंज में मिलेंगे। जबकि इससे पहले मैं आता था तो हज़ारों की तादाद में आप गिन नहीं पाते, जिधर आप नज़र उठाते आपको सिर्फ मेंथा ऑयल ही लगा मिलता। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार उत्पादन कितना कम होने वाला है। जब उत्पादन कम है तो मेंथा के प्राइस कहाँ तक चले जाएं ये अभी से कल्पना करना बहुत ही मुश्किल है। और जिस साल मेंथा का उत्पादन अगर कम हो गया तो काला बाजारी होती है, जब काला बाजारी होती है तो प्राइस कहाँ तक ऊपर चले जाएं इसकी जो है कल्पना भी अभी तो फिलहाल नहीं की जा सकती है। आने वाले टाइम में जैसे कि जब भी हमारी सीजन आएगी, नया मेंथा आना स्टार्ट हो जाएगा और हमें बिल्कुल सटीक पता चल जाएगा कि मेंथा का उत्पादन कितना हुआ, बारिश में हमारा लॉस मेंथा ऑयल में क्या हो रहा है, तभी हम सटीक आंकड़ा लगा सकते हैं कि प्राइस अभी कहाँ जाने वाले हैं। लेकिन अभी से इतना कह सकता हूँ कि मेंथा ऑयल के प्राइस बहुत ही हाई जाने वाले हैं और आपको अगर पैसों की ज़रूरत नहीं है तो आप अपने मेंथा ऑयल को रोक के रखिए। जैसे कि मैं तीन चार वीडियो में बता रहा हूँ, जैसे एम सिक्स प्राइस एक हज़ार दस रुपये का दोस्तों आया था तो मैंने आपको अलर्ट किया था कि मेंथा ऑयल के एम सिक्स प्राइस बढ़ने वाले हैं और आप जो है अपना ग्यारह सौ पंचानबे के जैसे एम सिक्स प्राइस आए तो वहाँ पे आप अपना मेंथा ऑयल बेच सकते हैं। आपको मंडियों की जो खरीदे ग्यारह सौ पचास रुपये के आसपास मिल जाएगी। लेकिन फिर कहता हूँ, अब भी कहता हूँ कि ग्यारह सौ पंचानबे रुपये के एम सिक्स प्राइस आएंगे, ये बिल्कुल डन है। और जब ये आए, अगर आपको पैसों की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है तभी आप अपना मेंथा ऑयल सेल कीजिए, वरना आप अपने मेंथा ऑयल को रोक के रखिए, क्योंकि मेंथा ऑयल के प्राइस दोस्तों बहुत ही ऊपर जाने वाले हैं। और जो भी मैं नॉलेज देता हूँ आपको, वो ऐसे ही नहीं देता हूँ कि आया और आपको बता के चले गए। दोस्तों कई तरह के जो डेटा होता है उनको देखता हूँ और मुझसे जो बड़े लोग हैं, जैसे कि मेंथा मंडी में मैंने पंद्रह बीस साल काम किया है, तो बड़े बड़े लोग हैं यहाँ से संभल से लेके बदायूँ हो गया, बरेली हो गया, चंडीगढ़ हो गया, और उनके बड़े कारोबार हैं मेंथा ऑयल के, हज़ारों ड्रम के सीज़न में ख़रीदारी करते हैं। तो उन सबसे जो राय निकलती है, बात करता हूँ और अपना एक्सपीरियंस लगाता हूँ, उस आधार पे जो भी एडवाइस होती है वो आपको मैं मेंथा पे अपनी एडवाइस वीडियो के माध्यम से देता हूँ और आगे भी आपको देता रहूँगा। और जो लोग MCX नहीं कर रहे हैं ट्रेडिंग, तो वो अपनी MCX trading जो है स्टार्ट कर दें, क्योंकि ट्रेडिंग में हुआ क्या है, MCX में 2000 अगर आप 22 में देखेंगे तो अभी 10-15 दिन पहले आप देख लें तो मार्केट एक दायरे में रहा है। इधर एक हफ्ता तो बिल्कुल ही मार्केट एक दायरे में रहा है। दायरा क्या रहा है, एक हज़ार पैंसठ और एक हज़ार बानवे, फिर एक हज़ार बानवे तक पहुंच गया, नब्बे तक पहुंच गया, वहां से फिर बैक आया, फिर एक हज़ार साठ पैंसठ और वहां से फिर ऊपर गया, फिर नब्बे बानवे पचासी रुपये का रहा। पूरे हफ्ते मार्केट चलता रहा है। और दोस्तों मेंथा में एक रुपये का तीन सौ साठ रुपये होता है। इंट्राडे में जो लोग ट्रेडिंग करते हैं बहुत अच्छी कमाई किया है। एक एक दिन में एक लाख, जो बहुत छोटे स्तर से ट्रेडिंग कर रहे थे सिर्फ एक लाख खरीद रहे थे, पाँच पाँच आठ आठ हज़ार रुपये रोज कमाए हैं, क्योंकि मार्केट बिल्कुल एक दायरे में था। हो गया रहा था एक हफ्ते से कि मार्केट एक हज़ार पैंसठ रुपये का आता और ऊपर की तरफ भाग पड़ता है, एक हज़ार पचहत्तर एक हज़ार अस्सी पे जाके रुक जाता, वहाँ से फिर बैक आ जाता। अब यहाँ पे हो क्या रहा था, नए से नए ट्रेडर एक हज़ार पैंसठ साठ आ रहा था, वो मेंथा को बाई कर रहा था। एक रुपये के तीन सौ साठ रुपये होते हैं। आपने एक हज़ार पैंसठ की खरीदी, एक हज़ार अस्सी का बेच दिया, तो आपने पंद्रह रुपये कमाए। और पंद्रह को आप तीन सौ साठ से गुणा कर दीजिए, क्योंकि एक रुपये के मेंथा ऑयल में तीन सौ साठ रुपये होते हैं, तो आपका कितना होगा, पंद्रह या पैंतालीस, पाँच हज़ार से ऊपर आप निकल जाएंगे प्रॉफिट। ये एक दिन का प्रॉफिट है। और बहुत से लोग तो इस तरह से कमाए हैं, एक हज़ार पैंसठ पे लिया, और एक हज़ार अस्सी पे उसको जो है सेल कर दिया। अपना जो बाय किया था उसको सेल कर दिया, वहाँ से फिर बैक ले लिया। क्योंकि दोस्तों जब आप स्टॉक करते हैं तो सिर्फ आप बाई करके अपने घर पे रख सकते हैं, लेकिन MCX Trading में होता क्या है, अगर आपको लग रहा है मार्केट ऊपर जाएगा तो आप ऊपर की तरफ ले लीजिए, अगर आपको लग रहा है कि मार्केट यहाँ से टूट जाएगा, जैसे एक हज़ार अस्सी का आया, मुझे लग रहा है कि मार्केट टूट जाएगा, तो मैं क्या करूँगा, मैं उसको सेल कर लूँगा। जितना टूटेगा, एक रुपया टूटेगा मुझे तीन सौ साठ रुपये मिलेंगे, दो रुपये टूटेंगे मुझे सात सौ बीस रुपये मिलेंगे। तो आप दोनों तरफ से कमाई कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है मार्केट ऊपर जाएगा फिर भी आप कमाई कर सकते हैं, अगर आपको लगता है कि मार्केट नीचे जाएगा फिर भी आप कमाई कर सकते हैं। स्टॉक रखोगे लाखों रुपए लगाओगे, लेकिन यहाँ पे सिर्फ अगर आप इंट्राडे में मतलब रोज एक ही दिन के अंदर खरीद के आप बेचना चाहते हैं तो दस पंद्रह हज़ार रुपये लगेंगे, और अगर लॉन्ग टाइम के लिए आप रखना चाहते हैं तो अकाउंट में चालीस पचास हज़ार रुपये अपने डाल लीजिए, एक मंथ तक आप, आप अपने मेंथा ऑयल को रोक सकते हैं तीन सौ साठ किलो तक। तो सबसे बढ़िया कमाई करने का मौका है। अगर मेरी आप माने तो इस हफ्ते में, इस जो मंथ आ रहा है और इससे पहले वाला, मैंने तो एक डेढ़ मंथ में इतना अच्छा प्रॉफिट कमाया है जो पिछले पाँच छः मंथों में भी नहीं कमा पाया। इतनी बेस्ट ट्रेडिंग हुई है। स्क्रीन पे आप देखिए, ये एक भैया जी हैं, मुझे आज से तेरह दिन पहले पच्चीस या छब्बीस तारीख को ये कमेंट करते हैं कि MCX में मुझे मेंथा बाई करना है, कुछ बताएं सर, कुछ एडवाइस दीजिए, इनका कहना है। इनको मैंने क्या रिप्लाई किया है नीचे आप देखिए कि अभी आप बाई मत कीजिए, एक्सपायरी डेट आ रही है, क्योंकि हमारा जो मंथ का लास्ट डेट होता है उसमें एक्सपायरी आ जाता है। इनको मैंने बोला है दो मई, ठीक है, इन्होंने मार्च में कमेंट किया, छब्बीस, पच्चीस या छब्बीस मार्च को मुझे कमेंट किया। आज कितना है, आज है नौ मई। तो मैंने इनको उसी दिन जो है रिप्लाई किया है, कमेंट किया है कि आप अभी मेंथा में कोई पोजीशन ना बनाए, एक्सपायरी डेट आ रहा है, आप कब बनाएं, दो मई के बाद बाय की जो है, बाय की अपनी पोजीशन बनाएं। और फर्स्ट टारगेट इनको मैंने बताया था कि एक हज़ार अट्ठानबे का, मतलब पहला जो टारगेट आपको मिलेगा, आप चाहे पैंसठ, एक हज़ार पैंसठ पे खरीद लीजिए, चाहे एक हज़ार सत्तर का खरीद लीजिए, मैंने इनको बोला चाहे एक हज़ार पचहत्तर पे खरीद लीजिए, जो पहला टारगेट आपको मिलेगा वो एक हज़ार अट्ठानबे रुपये का मिलेगा। दूसरा टारगेट कमेंट में देखिए, इनको मैंने बताया था कि ग्यारह सौ सोलह का आएगा, जो एक हज़ार अट्ठानबे का टच कर गया और आज ग्यारह सौ सोलह रुपये भी टच कर गया। और रही ग्यारह सौ छियालीस की बात, जो तीसरा देखो मैंने इनको टारगेट बताया था कि हमारा थर्ड टारगेट जो होगा तीसरा, वो ग्यारह सौ छियालीस रुपये का होगा। हो सकता है आज नौ मई है और दस मई को आप ये अगर वीडियो देख रहे हो तो ग्यारह सौ छियालीस भी हो सकता है टच कर जाए। आप अगर ये एक हज़ार पैंसठ की सिर्फ एक लाट बाई करते, पंद्रह बीस हज़ार रुपये लगा के एक लाट ये बाई करते और आज एक हज़ार छब्बीस का बंद हुआ है, एक हज़ार छब्बीस पे बेचते तो इनके पैंसठ या छाछठ रुपये किलो पे बचते और एक रुपये का तीन सौ साठ रुपये होता है। जब आप प्रॉफिट जोड़ेंगे सिर्फ एक लाट पे, तो इनका बीस हज़ार से ऊपर प्रॉफिट निकल जाता। तो ऐसे एमसीएक्स पर ट्रेडिंग की जाती है और पैसे कमाए जाते हैं। आपने अगर अभी तक अकाउंट नहीं खोला है तो आप जो है हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक है, उस लिंक को टच कीजिए और अपना फ़ोन नंबर, ईमेल और जो भी आपसे आधार, पैन कार्ड मांगा जा रहा है, बैंक अकाउंट वगैरह, वो सबमिट कीजिए और अपना अकाउंट खोलिए। किसी तरह की अगर प्रॉब्लम आ रही है, मैं पूरी हेल्प आपकी करूंगा, ट्रेडिंग से लेके अकाउंट ओपनिंग तक। तो सबसे पहले आप अपना अकाउंट ओपन कीजिए। किसी तरह का अगर आपको क्वेश्चन हो मेंथा से रिलेटेड या अकाउंट ओपनिंग से रिलेटेड या कुछ और भी आप जानना चाहते हैं तो आप बेफिक्र मुझे कमेंट कीजिए, दस मिनट के अंदर मैं आपको रिप्लाई दूंगा। तो चलते हैं दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जो है आप अपना ख्याल रखिए। चलते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।